Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Navi Mumbai Premier League T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Ambernath Avengers versus Sanpada Scorpions के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच के, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर असम टी ट्वेंटी के वीडियो मिलेंगे, इसके साथ साथ यहाँ से वुमन प्रीमियर लीग टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिल जाएंगे, साथ ही में यहाँ पर अरेबियन टी ट्वेंटी और शारजा हंड्रेड के भी वीडियो आपको यहीं पर मिलने वाले हैं। तो सारी अच्छे मैचेस के वीडियो यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिल जाएगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में नौ बजे दादोजी कोंडादेव स्टेडियम थाने में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं, ऐसे न्यूट्रल और बैलेंस है। हालांकि रन्स यहाँ पर बनने चाहिए, लेकिन जितने एक्सेप्टेशन है इतने भी रन्स नहीं बने। यहाँ पर एक सौ चालीस, एक सौ पचास के आसपास तो बनना चाहिए। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो चौबीस मैचेस खेलेगी, जिसमें से चौदह बार यहाँ पर चेजिंग करते हुए टीम ने जीती है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम को बहुत ज़्यादा एडवांटेज है। तो टीम यहाँ पर टॉस जीतकर पहले चेजिंग करना पसंद कर सकती है। तो सबसे पहले यहाँ पर टीम ए एम ए की बात करते हैं। छः मैच के लिए दो मैच जीती, तीन मैच हारी और एक मैच अबांडोनेड रहा। ओपनिंग में कौन है तो रवि विश्वकर्मा और इनके साथ यहाँ पर केविन अल्मेडा दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो देखो यहाँ पर विश्वकर्मा तो एज अ रिस्क के तौर पर आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो। वैसे भी लास्ट मैच वो नहीं खेले थे, सॉरी यहाँ पर आपको यहाँ से इसके पहले वाली मैच के अंदर ओपनिंग किया था। बाकी लास्ट मैच के अंदर केल्विन अल्मेडा के साथ जय बिस्टा ने ओपनिंग करवाया था। अभी देखो अल्मेडा की शुरुआत अच्छी हुई थी, यहाँ से चौबीस रन की एक विकेट निकाला, इसके बाद चालीस रन किए, इसके बाद कुछ मैचेस खेले नहीं और पिछले दोनों मैच के अंदर कुछ खास चले नहीं है। फिर भी एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्योंकि बैटिंग के साथ साथ ऐसे ओवर्स वगैरह करके आपको भी एडवांटेज दे सकता है। इनके अलावा वैसे Jay Bista as a player के साथ डिफॉल्ट कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है। वाइस कैप्टन भी नहीं, यहाँ से डिफॉल्ट कैप्टन की चॉइस कहूँगा, क्योंकि भाई साहब का अभी तक का परफॉर्मेंस काफ़ी धमाकेदार रहा है और आगे भी हमें इनसी उम्मीद के साथ हम लोग इनको कैप्टन करते हुए जाएंगे। बाकी भैया कुमार की बात करें तो भैया कुमार ने लास्ट मैच के अंदर एक रन किया और उनके ओवरऑल जो भी रिकॉर्ड्स रहेंगे वो रिकॉर्ड्स आपको टेलीग्राम में मिलेंगे, तो इसलिए आप लोग टेलीग्राम पर जुड़ जाएगा, क्योंकि आखिरी निर्णय हम लोग यहाँ से इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स के बाद ही लेने वाले हैं, तो इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना पड़ेगा। आखिरी के लाइनअप में अगर दिखेंगे तो इनके रिकॉर्ड्स आपको टेलीग्राम में मिलेंगे। इनके अलावा ऐसे पराग जाधव की बात करें तो पराग जाधव इनकंसिस्टेंट है, लेकिन यहाँ पर सत्रह रन के एक सत्रह रन के साथ एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर उनचालीस, ये दोनों इनके बेस्ट ऑफ परफॉर्मेंस रहे। बाईस मैच के अंदर करीबन बत्तीस के वजह से पाँच सौ सतानवे रन है, बारह विकेट है, बयालीस पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। तो ऐसे बैटिंग और बॉलिंग दोनों इसे एडवांटेज दे सकते हैं, तो एज अ प्लेयर के साथ यहाँ पर इनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। इनके अलावा ऐसे Om Kamat very important pick रहेंगे। शुरुआत में अठारह, तेईस, पचपन के साथ दो विकेट, सत्रह और लास्ट मैच के अंदर भी एक विकेट निकाल लिया, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, डेफिनेटली लेके जाएंगे। दिखेंगे आपको कहाँ पर, दिखेंगे आपको बैटिंग सेक्शन से, तो इनको लेके जा सकते हो। आदर्श उपाध्याय बैटिंग से थोड़े से नीचे आते हैं, तो अभी के लिए इनको लेके जाना रिस्की है। आप लोग ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो, रिस्की टीम बनाते हो तभी ट्राई करेगा, स्मॉल लीग के लिए इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की रहेगा। एक्वेब शेख की बात करें तो एक्वेब शेख ने लास्ट मैच के अंदर एक रन किया, इसके पहले एक ओवर्स ने की थी, विकेट लेस रहे थे, इसके पहले कुछ नहीं किया था, जीरो पे आउट हो गए थे। पहली दोनों मैच के अंदर भी इन्होंने दो दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर सिर्फ सेकंड मैच के अंदर उनको एक विकेट मिली हुई है। टीम के कप्तान है, लेकिन क्यों है वो I don't know, लेकिन यहाँ पर कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो मैं इनको रिस्की मानता हूँ। ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करोगे। सेलके के ऊपर भरोसा कर सकते हो, कंसिस्टेंट रहा है अभी तक। तो पहली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाला और लास्ट मैच की बात करो, लास्ट मैच के अंदर बाईस रन किए, बाकी पूरी ओवर्स भी करवा रहे हैं, तो इंपॉर्टेंस रहेगा यहाँ पर। वैसे ओवरऑल उनतीस मैच के अंदर फोर्टी सेवन विकेट है, भरोसा पूरा कर सकते हो। चैतन्य भोईर ने लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला, थोड़े से रिस्की रहेंगे, लेकिन रिस्क लेना चाहो तो इस प्लेयर के ऊपर ले सकते हो। बाकी सिंगोटे और गोवारी ये दोनों ही कंप्लीट यहाँ पर कंसिस्टेंट प्लेयर रहे, तो ये दोनों ही हमारे लिए इंपॉर्टेंस रहेंगे। इवन यहाँ पर इन दोनों में से किसी एक के ऊपर आप लोग चाहो तो वाइस कैप्टनशिप का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस देखते हो। अभी सिंगोटे की बात करो तो सिंगोटे ने तीन मैच के अंदर दो विकेट निकाली है, गोवारी की बात करो तो दो मैच के अंदर तीन विकेट और एक मैच के अंदर यहाँ पर दो विकेट निकाली है, तो कभी भी बड़ा परफॉर्मेंस दे सकते हो, तो वाइस कैप्टन वगैरह करना चाहो तो कर सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स में यहाँ पर सिंगोटे के साथ भोईर है, डेथ ओवर्स में भोईर के साथ यहाँ से ओम कामत है। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेले खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाओ telegram channel को ज्वाइन कर लो, क्योंकि स्क्वाड काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर चेंजेस भी बहुत सारे होते हैं, तो इसके लिए आपको जो भी अपडेट वगैरह रहेगी वो टेलीग्राम में मिलेंगी। बाकी एस एस की बात करते हैं तो छः मैच खेली, छः छः हार के आ रही है। अपनी पहली जीत की तलाश में ओपनिंग में यहाँ पर वरुण लवंडे के साथ यहाँ पर आकाश सावला दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। सावला ने लास्ट मैच के अंदर फोर्टी सिक्स रन जरूर किए, हालांकि शुरुआत की कुछ मैचेस के अंदर इन्होंने टीम की कप्तानशिप भी करवाई थी। अभी के लिए कप्तानशिप की बात करें तो मनीष राव करवा रहे हैं। फिर भी ऐसे सावला का ओवरऑल परफॉर्मेंस तो कुछ खास नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर फोर्टी सिक्स किया था, ओपनिंग भी किया है, रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी वरुण लवांडे हमारे वाइस कैप्टन रहने वाले हैं, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। मित जैन को एज अ डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच के अंदर बीस रन की एक अच्छी पारी खेली, ओवरऑल आठ मैच के अंदर चौबीस की वजह से एक सौ उन्नीस रन है, तो रिस्क लेना चाहो तो यहाँ पर जैन के ऊपर भी ले सकते हो। तो ऐसे सावला या जैन इन दोनों में से किसी एक के ऊपर आप लोग चाहो तो रिस्क ले सकते हो। तुषार चाटे को अभी के लिए मैं सजेस्ट नहीं करता, इनको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में दोनों ही में लेके जाना रिस्की है। ओवरऑल बासठ मैच के अंदर करीबन बाईस की वजह से आठ सौ तैंतीस रन है, तो बहुत ज़्यादा रिस्की वगैरह खेलो, ग्रैंड लीग वगैरह खेलो तो ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के लिए लेके जाना कोई इतना भी ज़रूरी नहीं है। बाकी मनीष राव ने भी कुछ खास परफॉर्मेंस अभी तक दिया नहीं है, फिर भी यहाँ पर इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा होने वाला है। ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे टॉप पर दिखेंगे, इसी के कारण इनका सिलेक्शन ज़्यादा रहेगा। ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, बाकी देख लेते हैं, मुझे कोई चॉइस मिल जाती तो मैं यहाँ से मनीष राव को ड्रॉप भी कर सकता हूँ। बाकी सैयद मोहम्मद असलम शेख को जरूर लेके जाना है, लास्ट मैच के अंदर हमने लिया, उन्होंने एक विकेट भी निकाली, तो मैं यहाँ से राव की जगह पर यहाँ से असलम शेख को लेना पसंद करूँगा। इनके अलावा यहाँ से अंकुर सिंह ने लास्ट मैच के अंदर तीस रन किए, ओवरऑल इनका भी अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, तो इनको मैं रिस्की मानता हूँ। आप लोग चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। जायसवाल ने पहले दोनों मैच के अंदर अच्छा किया, यहाँ पर विकेट भी निकाली, बैटिंग से रन भी किए, लेकिन पिछले दो मैच के अंदर तीन मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया है, ये भी ऐसे रिस्की है, इनको भी लेके जाना रिस्की है। आ, बात करें ऐसे प्रतीक वरंग, तो इस प्लेयर ने मुझे काफ़ी निराश किया। मुझे इनसे बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों ही से उम्मीद थी और मेरी उम्मीद के बिल्कुल खरे नहीं उतरे, ना तो उन्होंने बैटिंग से परफॉर्मेंस दिया, ना तो उन्होंने बॉलिंग से परफॉर्मेंस दिया है। आ, बाकी आप लोग चाहो तो इस प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो, कभी भी ऐसे बैटिंग से या बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। माली पिछली तीन मैच के अंदर दो दो विकेट निकाल रहे हैं, आप देख सकते हैं, तो लेके जाएंगे हम लोग इनको। Dakwe very important pick, consistent रहा है पूरी टूर्नामेंट के अंदर, एक मैच को छोड़ दे तो बाकी सारी मैच के अंदर एक एक विकेट उन्होंने निकाला हुआ है, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे ऐसे माली और डकवे दोनों। स्टार्टिंग में यहाँ पर जायसवाल के साथ डकवे है, डेथ ओवर्स में ऐसे डकवे के साथ ऐसे माली है, तो I think यहाँ पर तीनों को ही भरोसा कर सकते हैं, ऐसे तीनों को ही लेके जाना चाहो तो जा सकते हो। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाओ telegram channel को ज्वाइन कर लो। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो विकेट कीपिंग सेक्शन से ऐसे ए उपाध्याय को लेंगे। देखो इसके अलावा और कोई भी प्लेयर नहीं है जो कि लास्ट मैच खेला हो। अगर यहाँ पर अनिल कुमार अगर खेलते हैं यहाँ से आर अनिल कुमार, तो ये इंपॉर्टेंस रहेंगे, इनको लेके जाएंगे। बाकी और किसी प्लेयर के ऊपर रिस्क नहीं लेना है। हालांकि मोरे यहाँ पर ओवर्स वगैरह करवा सकते हैं, तो इस प्लेयर के ऊपर रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर ओम कामत है, कैल्विन अल्मेडा और यहाँ पर ए माली रहेंगे। यहाँ से जो लोग सेफ जाना चाहे से एम जैन और ए सिंह को ले सकते हैं। बाकी पी जादव वगैरह को आप अपने अकॉर्डिंग रिस्क लेना चाहो तो देखो स्टेट्स आपके सामने, मुझे ब्लेम करने से बेहतर है कि आप लोग अपने अकॉर्डिंग जिसको भी लेना चाहो यहाँ से ले सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर जय बिस्टा के साथ वी लवंडे, इनके साथ यहाँ से एस मोहम्मद असलम शेख और यहाँ पर अश्विन सेल के हमारी टीम के अंदर रहेंगे। आ, बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो पी सिंगोटे, ए डकवे और एस गोवारी हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी हमारी कि कप्तान रहेंगे हमारे यहाँ पर जय बिस्टा, वाइस कैप्टन यहाँ से लवंडे रहने वाले हैं। इनके अलावा अदर चॉइस की बात करें तो अदर चॉइस से ये दोनों प्लेयर यहाँ पर एस गोवारी, पी सिंगोटे, इन दोनों प्लेयर के ऊपर ही रिस्क लेना है, बाकी सारे प्लेयर्स रिस्क ही रहेंगे। हालांकि कुछ पब्लिक यहाँ पर ओम कामत के ऊपर रिस्क ले सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए, आप लोग चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी आ, मेरी टीम की बात करूँ तो कुछ इसी तरह से ही रहेगी, याद रहे ये जो टीम है डेमो है, फाइनल आपको कहाँ पर मिलेगी तो फाइनल आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा और टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप लोग सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करोगे at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों में, और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।